Good morning all of you. आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं विज्ञान विषय का पाठ्य योजना, जिसका टॉपिक है हमारा, यानी कि प्रकरण है पौधों के विभिन्न भाग या पौधों के भाग भी इसे आप लिख सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे विज्ञान विषय का पाठ्य योजना लिखना कैसे है। चलिए देखते हैं। पहला पाठ्य योजना संख्या है हमारा। सबसे पहले हम लिखते हैं पाठ्य योजना, फिर उसका संख्या लिखते हैं। जो भी आपका संख्या है आप वो यहाँ पे लिख देंगे। आपका पाठ्य योजना संख्या एक है तो एक लिखेंगे, दो है तो दो, तीन, चार, जो भी संख्या है वो आप यहाँ पे लिख सकते हैं, लिख देंगे। ठीक है। उसके बाद हम लिखते हैं छात्राध्यापिका का नाम या छात्राध्यापक का नाम। आप जो भी हैं छात्राध्यापिका या छात्राध्यापक, आप वो यहाँ पे लिखते हैं। उसके बाद विद्यालय का नाम लिखते हैं। उसके नीचे एक बॉक्स बनाते हैं जिसमें लिखते हैं दिनांक, कक्षा, विषय, कलांश तथा समयावधि। इसमें आप जिस दिनांक में पढ़ाएंगे वो दिनांक लिख देते हैं। जिस कक्षा को पढ़ाएंगे, जैसे ये कक्षा छः का प्रकरण है हमारा, तो आप यहाँ पे कक्षा छः लिख देंगे। विषय जो है आपका विज्ञान विषय है तो यहाँ पे विज्ञान लिख देंगे। और कलांश जिस घंटी में पढ़ाते हैं वो यहाँ पे लिखते हैं। समयावधि या इसे अवधि भी लिखा जाता है, वो चालीस मिनट का कुल होता है, तो यहाँ पे आप चालीस मिनट लिख देंगे। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। आगे हम नेक्स्ट लिखते हैं प्रकरण। प्रकरण में जो आपका प्रकरण होता है उसे खूब अच्छे से आप ऐसे लिख देंगे। ठीक है, जैसे आज का हमारा प्रकरण है पौधों के विभिन्न भाग, तो लिखेंगे पौधों के विभिन्न भाग। इसके बाद हम लिखते हैं सामान्य उद्देश्य। सामान्य उद्देश्य में आप कुछ पॉइंट्स लिखते हैं, जैसे पहला पॉइंट है हमारा छात्रों में विज्ञान विषय के प्रति रुचि उत्पन्न करना। दूसरा, छात्रों में अन्वेषण तथा सृजनात्मकता का विकास करना। तीसरा, छात्रों में तथ्यों के वर्गीकरण और उनके संकलन का ज्ञान प्रदान करना। चौथा, छात्रों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास करना। तथा पांचवा जो है छात्रों को दैनिक जीवन में विज्ञान की उपयोगिता बताना। ये पाँच, छः, आप सात, आठ, नौ, दस जितना चाहे आप सामान्य उद्देश्य लिख सकते हैं। सामान्य उद्देश्य विज्ञान के और भी बहुत सारे पाठ्य योजना चैनल पर मौजूद हैं, उपलब्ध हैं। अगर आपको देखना चाहते हैं, आपको आवश्यकता है उसकी, तो आप एक बार जाकर वहाँ पर देख सकते हैं। मैं लिंक भी दे दूँगी डिस्क्रिप्शन में, आप एक बार वहाँ पर चेक कर लीजिएगा। और हाँ, आपको चैनल पर इतिहास विषय, नागरिक शास्त्र विषय, अर्थशास्त्र आदि सभी विषयों के आपको पाठ्य योजना उपलब्ध है, मिल जाएंगे। आप एक बार से जाकर प्लेलिस्ट भी बनी हुई है, आप वहाँ पे भी चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो जैसे यहाँ पे सामान्य उद्देश्य पाँच है, अगर आपके कॉलेज में इससे ज़्यादा लिखना हो सामान्य उद्देश्य तो आप वहाँ पे चैनल पर देख सकते हैं, आपको और भी बहुत सारे सामान्य उद्देश्य मिल जाएंगे। आप लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं, और नहीं तो यहाँ पे सामान्य उद्देश्य अगर आपका दूसरा तीसरा पाठ्य योजना संख्या है यहाँ पे, तो आप सामान्य उद्देश्य पूर्ववत लिखते हुए आगे चलते हैं। इतना सामान्य उद्देश्य लिखने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है। ठीक है, पूर्ववत यहाँ पे लिखते हुए आगे बढ़ेंगे। जैसे ये पाठ्य योजना संख्या वन है, इसलिए यहाँ पे इतना सामान्य उद्देश्य लिखा हुआ है। आगे हम पूर्ववत लिखते हुए चलते हैं सिर्फ।
नेक्स्ट देखते हैं विशिष्ट उद्देश्य। इसमें हम तीन उद्देश्य लिखते हैं, ज्ञानात्मक, बोधात्मक और क्रियात्मक उद्देश्य। पहला ज्ञानात्मक में लिखते हैं, छात्र पौधों के भागों के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकेंगे। दूसरा बोधात्मक उद्देश्य में लिखते हैं, छात्र पौधों के भागों की व्याख्या करने में सक्षम होंगे। और क्रियात्मक उद्देश्य में लिखते हैं, छात्र विभिन्न प्रकार के पौधों से परिचित हो सकेंगे। ये हो जाएगा हमारा बोधा विशिष्ट उद्देश्य में ज्ञानात्मक, बोधात्मक और क्रियात्मक उद्देश्य। ठीक है, इसके बाद जो नेक्स्ट लिखते हैं हम सहायक सामग्री लिखते हैं। सहायक सामग्री में आप जो भी सहायक सामग्री यूज करते हैं, चार्ट पेपर वगैरह, वो आप लिख देते हैं। ये सहायक सामग्री में नहीं भी लिखेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप चार्ट पेपर या जो भी टीएलएम वगैरह यूज करते हैं वो सहायक सामग्री में आप लिख देते हैं। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट हेडिंग है हमारा शिक्षण विधियाँ लिखते हैं। कौन कौन सी शिक्षण विधियाँ आप प्रयोग कर रहे हैं, जैसे यहाँ पे प्रश्नोत्तर विधि का आप प्रयोग करेंगे। विज्ञान विषय में यही सारी आप विधियाँ प्रयोग करते हैं, जैसे प्रश्नोत्तर विधि करते हैं, व्याख्यान विधि करते हैं, व्याख्या देते हैं और प्रयोग प्रदर्शन विधि करते हैं, या इसे प्रदर्शन विधि भी लिखते हैं या इसे आप प्रयोग प्रदर्शन विधि भी लिख सकते हैं। ठीक है, आपको जो अच्छा लगे आप लिख सकते हैं। यहाँ पे प्रयोग प्रदर्शन विधि भी कर सकते हैं। तो ये तीनों शिक्षण विधियाँ विज्ञान विषय में प्रयोग की जाती हैं, ये तीनों शिक्षण विधियाँ आप लिखेंगे। उसके बाद नेक्स्ट जो लिखते हैं हम पूर्व ज्ञान लिखते हैं। पूर्व ज्ञान में लिखते हैं छात्र पौधों के भागों के विषय में सामान्य जानकारी रखते हैं। अब आते हैं हम प्रस्तावना के प्रश्न पर। ठीक है, प्रस्तावना के प्रश्न पर बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज़ एक बार से Abhyuday Classes UP को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक एंड शेयर भी अवश्य कर दीजिएगा। और आपको कोई भी टॉपिक पे अगर पाठ्य योजना चाहिए किसी भी प्रकरण पे तो आप कमेंट बॉक्स में भी बता सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूँगी एक बार कमेंट बॉक्स चेक करूँ और आपको उस प्रकरण पर पाठ्य योजना उपलब्ध करा सकूँ, या B.Ed विषय से संबंधित कोई अन्य भी B.Ed D.el.ed से संबंधित किसी भी टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए, कोई भी टॉपिक आपको समझ नहीं आ रहा वो भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूँगी एक बार चेक करके आपको वो उस पर वीडियो उपलब्ध करा सकूँ। चलिए अब देखते हैं प्रस्तावना के प्रश्न। प्रस्तावना प्रश्न हेडिंग लिखते हैं, इसमें एक बॉक्स बनाते हैं जिसमें लिखते हैं क्रम संख्या, छात्राध्यापिका या छात्राध्यापक कथन आप जो भी हैं वो लिखेंगे। उसके बाद छात्र या छात्रा कथन लिख देते हैं। उसके बाद इस बॉक्स में कोई कुछ क्वेश्चन लिखते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा, मनुष्य को जीवित रहने के लिए क्या क्या आवश्यक है? छात्र छात्रा कथन में लिखेंगे जल, वायु, भोजन आदि। दूसरा क्वेश्चन है, वायु मनुष्य को कहाँ से प्राप्त होता है? वायु मनुष्य को पेड़ पौधों से प्राप्त होता है। छात्र जवाब देंगे तो आप छात्र छात्रा कथन में पेड़ पौधों से लिख देंगे। तीसरा क्वेश्चन है, पौधों से हमें और क्या-क्या प्राप्त होता है? छात्र छात्रा कथन में लिख देंगे फूल, फल, पत्तियां आदि। उसके बाद चौथा क्वेश्चन करेंगे, फूल, फल और पत्तियां पौधों की क्या हैं? छात्र छात्रा कथन में लिखेंगे पौधों के भाग हैं। उसके बाद आपका जो समस्यात्मक प्रश्न होगा वो आप लिखेंगे पौधों के भागों को विस्तार से समझाइए, या ऐसे भी आप एक और क्वेश्चन अगर चाहें चेंज करना तो यहाँ पे कर सकते हैं, पौधों के भागों के बारे में आप क्या जानते हैं बताइए, ऐसे भी आप लिख सकते हैं। तो पांचवा क्वेश्चन जो हमारा है वो समस्यात्मक प्रश्न है, तो आप यहाँ पे समस्यात्मक प्रश्न लिख देंगे।
इसके बाद उद्देश्य कथन लिखते हैं। उद्देश्य कथन में आप लिखेंगे, बच्चों आज हम लोग विज्ञान विषय के अंतर्गत पौधों के विभिन्न भागों के बारे में विस्तृत अध्ययन करेंगे। ये हो जाएगा उद्देश्य कथन हमारा। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट हम प्रस्तुतिकरण पे। प्रस्तुतिकरण पे एक हेडिंग लिखेंगे प्रस्तुतिकरण। ऐसे आप यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है प्रस्तुतिकरण में एक बॉक्स बनाएँगे जिसमें लिखते हैं शिक्षण बिंदु, दूसरे में छात्राध्यापिका या छात्राध्यापक कथन, तीसरे में छात्र छात्रा कथन और चौथे में श्यामपट्ट कार्य लिखते हैं। ठीक है, फिर इस बॉक्स में हम एक हेडिंग लिखेंगे। छात्राध्यापिका या छात्राध्यापक कथन वाले बॉक्स में आप हेडिंग लिखेंगे विकासात्मक प्रश्न। इसमें कुछ क्वेश्चन लिखते हैं, जैसे पहला प्रश्न है हमारा, पेड़ पौधों से प्राप्त होने वाले फल फूल सब्जियाँ आदि क्या हैं। ठीक है, छात्र छात्रा कथन में आप लिख देंगे पौधों के भाग, क्योंकि ये वो जवाब देंगे तो आप उनके उत्तर में लिखेंगे छात्र छात्रा कथन पौधों के भाग लिख देंगे। फिर जो दूसरा क्वेश्चन करते हैं वह है पौधों के विभिन्न भागों के बारे में आप क्या जानते हैं। यहाँ पे समस्यात्मक या मौन प्रश्न लिख देंगे क्योंकि छात्र यहाँ पे मौन हो जाएँगे। फिर आप अपना स्पष्टीकरण देंगे और शिक्षण बिंदु जो है आपका वो यहाँ पे लिख देंगे पौधों के विभिन्न भाग या पौधे की संरचना। आप यहाँ पे लिख देंगे अपने शिक्षण बिंदु वाले बॉक्स में। स्पष्टीकरण देंगे, स्पष्टीकरण हेडिंग लिखेंगे और छात्र छात्रा कथन में लिख देंगे छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे और समझेंगे। ये छात्र छात्रा कथन वाले बॉक्स में लिख देंगे। स्पष्टीकरण में आप लिखेंगे हम अपने आसपास हर तरह के पेड़ पौधे देखते हैं, ज़्यादातर पेड़ पौधे में तना, पत्तियाँ, फूल और फल दिखाई देते हैं। पौधों को दो भागों में बांट दे तो तना, पत्ती, फल एवं फूल आदि पौधों का प्ररोह तंत्र बनाते हैं जो कि जमीन के ऊपर रहता है, जबकि जड़ जमीन के अंदर दबा रहता है, जिसके अंतर्गत पौधे की जड़ तंत्र आती है। यहाँ पे तंत्र ऐड कर लीजिएगा, जड़ तंत्र आती है। ठीक है, ये हो गया हमारा पहले शिक्षण बिंदु का स्पष्टीकरण। श्यामपट्ट कार्य में आप यहाँ पे फिगर, यहाँ पे डायग्राम देख सकते हैं बना हुआ है, ये डायग्राम आप बना देंगे। ठीक है, एक बार स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर आगे चलते हैं। इस डायग्राम का भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, फिर आगे देखेंगे। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे प्ररोह तंत्र और ये जड़ तंत्र कुछ इस प्रकार बना देंगे श्यामपट्ट कार्य में। फिर हम नेक्स्ट हेडिंग लिखते हैं बोधात्मक प्रश्न। बोधात्मक प्रश्न में जो हमने स्पष्टीकरण दिया हुआ है जस्ट ऊपर, उसी से कुछ बोध प्रश्न करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे पहला प्रश्न है प्ररोह तंत्र के अंतर्गत पौधे का कौन सा भाग आता है। छात्र छात्रा कथन में जो जवाब देंगे छात्र छात्रा वो लिखेंगे, वो बताएँगे तना, पत्ती, फूल, फल, शाखाएँ। तो आप छात्र छात्रा कथन में ये लिख देंगे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन जो दूसरा है वो करेंगे जड़ तंत्र में पौधे के कौन से भाग आते हैं। छात्र छात्रा में लिख देंगे केवल जड़ आती हैं। ठीक है, इसके बाद फिर हम एक हेडिंग लिखते हैं जिसमें लिखते हैं विकासात्मक प्रश्न। यहाँ पे आप देख सकते हैं बोध प्रश्न के बाद फिर विकासात्मक प्रश्न करेंगे दूसरे शिक्षण बिंदु को बताने के लिए, उस तक पहुँचने के लिए। तो इसमें पहला क्वेश्चन करेंगे पौधों के कितने भाग होते हैं? छात्र छात्रा कथन में लिख देंगे, पौधों के निम्न भाग होते हैं, जड़, तना, पत्ती, फूल, फल, बीज आदि। ये छात्र छात्रा कथन में आप लिख देंगे। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे वह है पौधों के विभिन्न भागों के कार्यों के बारे में बताइए। यहाँ पे समस्यात्मक प्रश्न हो जाएगा या मौन प्रश्न हो जाएगा, तो यहाँ पे समस्यात्मक या मौन आप लिख देंगे, ठीक है। इसके बाद आगे हम देखते हैं शिक्षण बिंदु में लिख देंगे। दूसरा जो शिक्षण बिंदु है हमारा पौधों के विभिन्न भागों के कार्य, ये हम शिक्षण बिंदु के अंतर्गत लिख देते हैं और छात्र छात्रा कथन में लिख देंगे छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे, ठीक है। और फिर स्पष्टीकरण देंगे। स्पष्टीकरण हेडिंग लिखेंगे, इसमें लिखते हैं पौधों के हर भाग के अपने अलग अलग कार्य होते हैं। स्पष्टीकरण हेडिंग में लिखेंगे आप जिनका वर्णन निम्नलिखित है। सबसे पहला जड़, जड़ को बताएंगे, जैसे जड़ पौधे का भूमिगत हिस्सा होता है जो मिट्टी से पानी व खनिज खनिजों को अवशोषित करके पौधे के ऊपरी हिस्से तक पहुंचाता है। उसके बाद तना हेडिंग लिखेंगे, इसमें लिखते हैं तना पौधे को मजबूती प्रदान करने के साथ साथ पानी तथा पोषक तत्वों के संचार में मदद करता है। उसके बाद पत्ती लिखते हैं, पत्ती को बताएंगे पत्तियों का कार्य प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करके पौधे का भोजन बनाना है, ठीक है। उसके बाद फूल, फूल को बताएंगे फूल पौधे का प्रजनन हिस्सा होता है जो पराग तथा अंडे के निषेचन के बाद फल बनाते हैं। उसके बाद नेक्स्ट हम लिखते हैं फल, फल में लिखते हैं फल हेडिंग लिख देंगे आप ऐसे, जिन पौधों में फूल तथा फूल होता है वह फल का निर्माण करते हैं तथा फलों के द्वारा बीजों का प्रसार होता है। फिर आखिरी जो हम बीज को बताएंगे, जैसे बीज पौधे का एक कठोर हिस्सा है होता है जिससे एक नया पौधा उगता है। इस प्रकार हम पौधों के जो विभिन्न भागों के कार्य हैं उसे बता देंगे, ठीक है। और आप यहाँ पे श्यामपट्ट कार्य में जो भी लिखना चाहते हैं आप ऐसे लिख सकते हैं, जितना आप लिखना चाहते हैं वो आप श्यामपट्ट कार्य के अंतर्गत लिख देंगे। फिर हम नेक्स्ट आते हैं बोधात्मक प्रश्न पे। कुछ बोध प्रश्न करते हैं, बोधात्मक प्रश्न हेडिंग लिखेंगे। इसमें पहला प्रश्न करेंगे, प्रकाश संश्लेषण का कार्य पौधे के किस भाग के द्वारा होता है? छात्र छात्रा कथन में लिख देंगे पत्तियों के द्वारा होता है। दूसरा, खनिज व जल का अवशोषण पौधे के किस भाग के द्वारा होता है? ये लिख देंगे छात्र छात्रा कथन में कि जड़ के द्वारा होता है, ठीक है। इसके बाद बोधात्मक प्रश्न के बाद अब हम फिर आते हैं विकासात्मक प्रश्न पे। विकासात्मक प्रश्न में भी प्रश्न करेंगे। पहला प्रश्न है इसमें हमारा, हमें सांस लेने के लिए ऑक्सीजन कहाँ से मिलता है? छात्र बताएंगे कि पेड़ पौधों से मिलता है, पेड़ पौधों से लिख देंगे छात्र छात्रा कथन में। फिर दूसरा क्वेश्चन करते हैं, पेड़ पौधे हमारे जीवन के लिए किस प्रकार उपयोगी हैं? यहाँ पे छात्र हो जाएंगे मौन, तो समस्यात्मक प्रश्न हो जाएगा ये, आप यहाँ पे समस्यात्मक या मौन लिख देंगे, ठीक है। उसके बाद आएंगे हम स्पष्टीकरण में। यहाँ पे नीचे छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे लिख देंगे। उसके बाद स्पष्टीकरण हम आते हैं। स्पष्टीकरण के पहले आप शिक्षण बिंदु लिख लीजिएगा। तीसरा शिक्षण बिंदु है हमारा पेड़ पौधे का महत्व। शिक्षण बिंदु अवश्य लिखिएगा।
ठीक है, उसके बाद स्पष्टीकरण हम लिखेंगे। पहले शिक्षण बिंदु पेड़ पौधे का महत्व लिख लेंगे, इसके बाद इसका स्पष्टीकरण देंगे। जैसे पेड़ पौधे के द्वारा हमारी अनेकों आवश्यकताओं की पूर्ति होती है, इसको पॉइंट्स में लिख लेंगे। पेड़ पौधे से हमें दवाइयों के लिए जड़ी बूटियाँ, शहद, लकड़ी, पौष्टिक फल, कागज़ आदि मिलते हैं। दूसरा, पेड़ पौधे मृदा अपरदन को रोकते हैं। तीसरा पॉइंट है, शुद्ध ऑक्सीजन प्रदान करते हैं। चौथा पॉइंट है, प्रदूषण दूर करने में सहायक होते हैं। और इसमें आखिरी पॉइंट लिख देंगे, प्राणियों के भोजन एवं आवास का मुख्य साधन होते हैं। ठीक है, ये हो जाएगा हमारा पेड़ पौधों का महत्व जो हमने स्पष्टीकरण दे दिया। श्यामपट्ट कार्य में आप जो चाहें वो लिख सकते हैं, जो श्यामपट्ट कार्य करेंगे, जैसे यहाँ पे देख सकते हैं, इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, एक बार इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर आगे चलते हैं। जैसे महत्व आप लिख देंगे हेडिंग, उसमें जो भी इसके महत्व है, जैसे O2 दवाइयाँ, फल, लकड़ी, कागज़, भोजन, आवास, प्रदूषण मुक्त वातावरण आदि ये लिख देंगे। ठीक है, अब हम नेक्स्ट आते हैं पुनरावृत्ति के प्रश्न या मूल्यांकन के प्रश्न पे। इसे पुनरावृत्ति या मूल्यांकन के प्रश्न कुछ भी आप लिख सकते हैं, जो भी आपके कॉलेज का फॉर्मेट होगा उस हिसाब से लिख देंगे। इसमें कुछ प्रश्न करते हैं। पहला प्रश्न है, पौधे हमारे जीवन के लिए किस प्रकार उपयोगी हैं। दूसरा प्रश्न है, पौधों के विभिन्न भागों एवं कार्यों के बारे में बताइए। तीसरा, प्ररोह तंत्र के अंतर्गत पौधे का कौन सा भाग आता है। और उसके बाद आप और भी क्वेश्चन चाहें तो अपने पास से ऐड कर सकते हैं, इसमें इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, ये हो जाएगा हमारा पुनरावृत्ति या मूल्यांकन के प्रश्न। अब हम नेक्स्ट आते हैं गृह कार्य पे। गृह कार्य पे पढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज़ एक बार से सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिएगा एंड लाइक शेयर भी वीडियो को अवश्य कर दीजिएगा, अगर पसंद आई हो तो भी और ना आई हो तो भी। ठीक है, चलते हैं गृह कार्य पे। लास्ट में हम गृह कार्य पाठ्य योजना में अवश्य लिखते हैं और देते भी हैं। ठीक है, इसमें लिखते हैं सभी छात्र घर से पौधों के विभिन्न भागों के बारे में लिख कर लाएंगे। ये हो जाएगा हमारा गृह कार्य। सो गाइज, आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and bye.